हेई गाइज, वाट्स अप एवरीवन, वेलकुम बैक तो दे चैनल, दिस शिवम दिवेधी और यू आर वाचंग इंस्पाइड एकॉनमिक्स साथ के साथ free of cost इसकी PDF भी प्रवाइड कराते हैं और साथ साथ जो नोट्स मैं बनाता हूँ वो भी नोट्स की PDF आपको प्रवाइड करा दे जाएगी लेकिन उसके लिए हमारा टेलिग्राम चैनल जॉइन करना पड़ेगा जिसका नामे एकॉनमिक्स इजी है लिंक डिस्क्र सोड़ी से न्यूज आती है कि बाई इलेक्शन होने वाले हैं अच्छा मैं आपको ना मुझे इस न्यूज से कोई मतलब नहीं है सिर्फ हमारे एक्जाम में एक पॉइंट आ जाता है बाई लेक्शन को लेकर कि बाई लेक्शन क्या होता है दोस्तों आपकी जानकारी के लि या वो अब इस लाइक नहीं रहा कि वो अच्छे डेसिजन ले पाए तो ऐसी में उसको वहाँ से एक्जेट कर दिया रहाता है बिना पांच साल की कारेकाल को पूरे की हुए तो ऐसी में जब हम दुबारा से री इलेक्शन करवाते हैं उस बच्चे वी टाइम पिरेड के ये उसको मोलते हैं वाइ एलेक्षन मैं रिपीट कर दो हो एलेक्शन होते हैं जितने बचे वी टाइम पिरेड केलिए लिए बचा हुआ है उस चोटा सा बबकार ना था इस वेस्ट बेंगॉल के अंदर अभी कुछ बाइलेक्शन होने के लिए जिन में कुछ लोगों की सीट्स तो है वो टैनियूर पेर्ट से पहली खतम होगी थी तो इस वैसे उनके यहां पर बाइलेक्शन कराए जाए जाएंगे यहां पर एक पॉइंट आता है एक आर्टिकल है इस लाइन ओफ एक्च्वल कंट्रोल इंसीडेंट्स विल गो ओन तिल पैक इस साइब यहां पर बात क्या की जा रही है पहले ना आप अपने मन से कंफ्यूजर निकालो कि एल एसी और एलो सी दोनों सेम होते हैं बहुत सारे मेरे विविवर्स हैं जो मुझसे पूछते हैं जो आपकिस्तान वाला रीजन है ना दोसो पाकिस्तान वाली रीजन के अंदर जो लाइन खीची यह जो बूलते हैं जो बें और जो क्या गई है अब लेकर यहां पर कुछ बाते बोली आहे हैं दोस्तों इसके लिए मैं आपसे डिसस्स करऊंगा अपने यहाँ पर नोटस पहले में आपको नोटस बतात। यह LAC की रिकार्डिंग क्या है तो LAC क्या होता है? line of actual control होता है ठीक है यह बेसिकली क्या है यहाँ पर क्या होता है कि जो partition किया गया था इंडिया और चायना का तो उस टाइम पर LAC line खींची गे थी यह तीन जगों पर आपको देखने के लिए मिलते हैं एक आपको काभ पर होता जिसमें इंडिया हार गी थी और इसकी वेह से जो मारा area था वह चायना ने कैप्चिर कर लिया था पूरी तरीके से अभी यहrow Nach यहां पर इंडिया का एरिया था लेकिन अब यह जो लाइन है इस लाइन के राइट इंट साइट पर जो एरिया वह पूरा चांग चाइन ने अक्यूपाइ कर लिया और लेफ्ट इन साइट पर यह हमारा अपना एरिया बचा है यहाँ पर नोट शगंदर आपने एक चीज देखे होग यह निए यह हमेशा conflict में रहते हैं, conflict में क्यों रहते हैं क्योंकि इसमें China जो होता है वो अपना दबबबा करने के कोशिश करता है चायना का यह कहना है कि पार्ट इंडिया का नहीं यह पार्ट हमारे चाइना का है जिसको लेकर हमीशा लड़ाई चलता है तो बात यह होती है कि जो चाइना है यह क्या करती है हमीशा एलोसी के उधार आने की कोशिश करती है हमारी इंडिया पर ऑक्क्यूपाई करने की कोशिश करती है सबसे बड़ी बात क्या है चाइना को हजम नहीं होती है अगर हम कोई कंस्रक्शन एक्टिविटी स्टार्ट करते है मैं आपको दो इंडिया के अंदर यह जो लाइन है जो हमारा जो लद्दाक वाला एरिया है यहा यह आपे शुक्षिश करें कि यहां अपने एक सब्सक्रेण अखने sowार ओने के तो आपने करते है अपने एकस्टेटीड़ ऩो तो इस बात को लिए हमेशा कॉंट्रीट देखे जाते है और चाइनी साथ peng दभब्दबबा द एक लिखते हैं क्योंकि हम इंडिया वाली कशा है कि आग एक्षण एक्षवटिच वहाँ पर दबा की करते हैं यह अची बाता है कि हम दबा की करते हैं तुम जलते रोग जितना ज़ेने मारे यह अगर यह मारे खिए कुछ गलत कर होगे तुम जबाभी कर वहाई है आपकोब से लिखे लेकिंगे जाता है लुखिएन ने दोस्तो rules and regulation तो बने जाते हैं लेकिन जिस सबसे आप देख पारे हैं चाइना जो है वो USA को भी टक्कर दे रहे तो इंडिया तो उसके लिए कुछ भी नहीं है तो वो कभजा कर नहीं कोशिश करता है हम इस बात को लेकर तो जाते हैं UNO के अंदर लेकिन UNO के अंदर पांच कं कोलती है कि जो वर्ड में 195 nations है 193 UNO में उसमें जो वीटो पावर पांच कंट्री को मिली है यह वीटो पावर हमको भी दे दो छटी कंट्री हमको बना तो लेकिन चाइना आप समझ जो चाइना उसके अंदर है तो चाइना यह वीटो पावर कभी इंडिया को नहीं आने पांच कंट्री जिनको वीटो पावर मिली है एक चाइना और एक युएस है तो आप सिफ बची तीन कंट्री बता दो और तीन कंट्री के आस वीटो पावर है ठीक है यह मेरा एक क्वेशन आप से यह चीज मैंने आपको यूनाइटी नेशन वाले पॉइंट के अंदर आप आप चाइनीज बात नियुकर रहे हैं दोस्तों हमें किसी से दुष्मनी थोड़ी है अगर कोई चीज हमारे करेंट अफेर किये तो हमें बिल्कुल पढ़नी चीए दोस्तों आज जो एक अक्टूबर आज बहुत खास दिन है आज चाइना का इंडिपेंडेंस दे है चाइना का क्या है अज इंडिपेंडेंस दे है आज ही के दिन चाइना जो है वो आजाद हो था तो सब जैसे हमारा इंडिपेंडेंस दे 15 तो 1947 को मना जाता है तो चाइना का एक अक्टूबर को मना जाता है जिहां दोस्तों चाइना ने अपनी जो इंडिपेंडेंस हांसिल यहां पर क्या हुआ था आजाद हुआ था अब यहां पर बात किया दिए जो आप ZING PIN की फोटो देख पा रहे हैं यह क्या कर रहे है अपनी बातों को रखरें सामने और यह एड्रस कर रहे हैं किस तरह से चाइना ने Mao Zedong की जो नीतिय हैं उनको अपनाते हुए China को कहां से कहां पहुचा दिया अब आपको मैं एक चीज़ बताता हूँ यह सारी आप अपने लेवल पर पढ़ सकते हूँ मैं एक एक पॉइंट यहां पर नहीं बता हूँ यहां पर उन्हें को कई मुद्ध उठाए आप कोईट के लखष़ों को दूर किया है इस कारव वेक्सिनेशन की बात किये किस तरह साने वेक्सिनेशन प्रोग्राम को आगे बढ़ा है उन्होंने सबसे बड़ी बात तो Olympics लेकर किया है जो अभी Tokyo के अंदर Olympics हुए थे उसके अंदर मैंपको बता दू ब दिर्च ए उसे इसे कंगी तो एक चईना गोल्ड में आपने मीन Cham Benny's को लोंजो ने अपने कुरगोंने हूए कि हमारे यांपर 30 वक्ति हमारे ली बहुत जादा प्रड़क्टिव ए बिजनसमें से लेकर एक प्लेयर तक हमारे लिए हर वेक्ती बहुत ही जादा इंपॉर्टेंट है, तो कहीं नगई उनकी जो भाषण है, उनमें ये देखने के लिए मिला, कि कहीं नगई उन्होंने अपने लोगों को बहुत इनिशीट किया है, एक जनरल पब्लिक को उन्हों इन्होंने पूरी स्पीश के अंदर अपने देश पासी के एक एक विक्ती को कॉंट्रिबूट करते हो ला है, कि सरकार ने कुछ नहीं है, हमारे लोगों नहीं सब कुछ किया है, सरकार तो सिर्फ एक इनकों लिए helping tool की तरह काम करती है, बाकी जो काम करती है, वो पूरी काम पूरी करती है, इससे क्या होता है, पूरी का जो इंटरस्ट है, पूरी का जो फेथ है, वो जीता जा सकता है, जो चायना की दौरह यहां पर किया जा रहा है, ठीक है, चलिए, इसके यहां पर editorial section आता है, at quad, forming habit of corporation, अब quad को लेकर यहां पर क्या बात की जा रही है, यहां पर Quad, यह रहा, first meeting जो कि यहां पर quad क्यों थी, अब quad meeting के मैप को उता दो, इससे quadilateral होता है, उसके चार बुजाए होती है, वैसी चार देशों के हम मिला के यहां पर quad meeting बनाई गया है, quad summit बनाई गया है, quad के अंदर कौन कौन सी country आती है, आपकी India आती है, USA आती है, Australia आती है, और trade को बढ़ाने के लिए, और आप बोल दो, चाइना की dominance, सर आपको नहीं लगता, आप दो दो चीज़े अलालग बोल रहा है, हाँ मुझे बिल्कुल लगता है, लेकिन मुझे नहीं लगता है, चाइना को लगता है, चाइना को लगता है, यह quad group उनके लिए बनाई गया है, इसलिए ऐसा बोलता है, क्योंकि यह जो चारो country है, यह चारो democratic country है, democratic मतलब लोगतांतरि country है, अब लोगतांतरि country किसके इतने रहकर काम करती है, अपनी nation, अपनी देशवासी, अपनी लोगों के लिए काम करती है, बट चाइना क्या है, एक republic country है, जो कि क्या है, democratic है, वहाँ पर जो सरकारी चलते हैं उन्हें चुनाव के थूनी चुना जाता वहाँ पर पार्टी चुनते हैं कि अगली पार्टी कौन से आने वह यह नहीं वहाँ पर लोगों की मत नहीं लियाती है वो डेमोक्राइसी के अंदर नहीं है वो कैपिलिजम को बढ़ावा देती है पूंजी मदर है डेमोक्रेसी की तो यहां से क्या हुआ कि चाइना को लगता है यह लग रहा है हमारे इंडो पैसिफिक रिजन पर काउंटर करने के लिए बनाए गया है तो आई थिंग अब आप समझ यहोग कि चाइना वाले इंडो पैसिफिक रिजन का मुद्दध क्यों ठाते हैं अब ही क्या हो था जो क्वाड लीटर्स थे अब आप जनते हो यूएस में यूनाइटिट निशन्स की मीटिंग उथी जनल काउंसिंग जनल कांसिल की मीटिंग उथी इस मीटिंग के अदर सारे प्रेजिएंट वगर प्राइम मिनिस्टर वगर गये हुए थे तो इंड़ा एगे प्राइमिंटर के गये हुए थे आॉस्टिलिया के गये हुए थे जापान के भी गये थे और यॉस एक पर बैटे हुए तो चारो लोगों ने पहली बार ऐसा हुआ कि चारो कंट्रियों के मिनिस्टर नहीं या प्रेजिडेंट लोगों ने मिलकर वहाहां पे वल्कि सामने सामने बैट के offline meeting की फिजिकल meeting की जब फिजिकल meeting होती है तो हमारे जो expression होते हैं वो भी कई बार note कर लिए जाते हैं उनसे भी कई सारे हमारे actions पर हमारे plans पर differentiate करने के लिए मिल जाता है जब यह meeting होते हैं तो यह बहुत fruitful meeting होई इस meeting में यह decide क्या है किस सारे से COVID-19 के pandemic को हम दूर कर सकते हैं किस सारे से Indo-Pacific region पर हम China की dominance को यहाँ पर reduce कर सकते हैं अगर हम इसके background की बात करें तो November 2017 में India, Japan, USA और Australia ने इसको क्या कहता प्रपोजल दिया था किसको quad group को और 이 quad group basically किस ते बना था Indo-Pacific region में जो China की dominance है उसको free flow करने के लिए कि कोई भी country जो country की जो ship है वो उसमें जा सकती है और अपना व्यापर कर सकती है लेकिन यहाँ पर एक बहुत गलत चीज़ देखने के लिए मिली कि यहाँ पर क्या हुआ कि USA ने इसको counter करते हुए एक दूसर group बना लिया जिस group का नाम आपको बताए AUKUS group Australia, UK और United States of America इन तीनों लोगों ने एक AUKUS group बना लिया तो जब से AUKUS group बना है तब से कहिना का quad group जो है या जो quad जो summit है इस पर उसका प्रभाव देखने के लिए आपर मिलता है तो दीरी दीरे जो हमारा ये है ना हमारे जो quad group इसके relevance थोड़ी सी कम होगे और हम AUKUS को ज़ादा भाव दे रहे क्यों? क्योंकि इसका अंदर USA है अब आप जनतों जब same चीज़ के लिए दूसरा group बना दिया तो लोग quad group के और क्यों धहन देंगे उपर से अब quad group में जो meetings होती थी उनमें आज तक ऐसा देखा गया कि धीर देर Australia भी धीर देर पीछे होती जा रही थी मतलब एक group तो बना दिया लेकिन जब इसके बात होती थी execution की तो country थोड़ी पीछे उड़ाती थी चाइना से डल के मारे लेकिन जब से august group बना है इसमें इंडिया नहीं है यह मुझे लगता है थोड़ा सा यह negative point है अगर इंडिया और जापान को भी इसमें शामिल कर लें तो हम कह सकते है एडवांस लेवल का august group बन जाएगा तो यह चीज होनी चाहिए थी बट यह चीज नहीं होई है तो इसको लेकर बात बोली है रही कि हो सकता है फ्यूचर अंदर august group के अंदर इंडिया को इंक्लूट कर लिया रहे और future के अंदर का जा रहे है कि अगर quad group को अगर चे से समाला जाए तो कहीं न कहीं और august group को यह कहीं न कहीं यह help कर रहेगा कौन सा group quad group ठीक है चलिए अब यहां पर एक एड़ुटोरियल आता है Our state a clean sweep and the art of sanitation अभी शिवराज सिंग चौहान जो है खुले में शौच बिल्कुल नहीं करनी चीए पते क्यों नहीं करनी चीए देखो आप इस topic को ना ऐसा मसोचो सर आप क्या पढ़ा रहे है क्या नहीं पढ़ा रहे है कोई भी चीज अगर सरकार करती है तो बड़े सोच समझकी करती है आप इसको उस सेंस में मतलो यू आर लाइक एड्मिशेटर वो ओफिसर यार आप ओफिसर वो देश बदलने के बात कर रहे हो तो हमें इन बातों पर चर्चा करनी पड़ेगी जब हम खुले में शौच करते हैं तो क्या होती कई सारी बैक्टिरियाज होते हैं जो हमारी बाडी के अंदर बहुत आसाने से एंटर कर जाता है जिसके से हमें कई टाप की बिमारिया होने लगती है और वो बिमारिया फैलने का यहां पर खत्रा होता है जिस बात को एड्रस करते हैं वो बोलागे चिक उसके सारी के लिए खासफरपए आँस्स बात बाहर लोग करने के लिए जाते हैं तो शौनचाले बनाने के गौर्टमिन यह आपर पैसे भी दे हैं जो गाउं की ज impact वी घुला पैसे का है लोग होते हैं उनको पैसे देका शौंचाले बनाने की बाद बोली गए तो यह पर मद्रप्रदेश के चीफ मिनिस्टर नहीं बोला है कि शौंचाले का जो प्रोजेक्ट है वो इतना जादा फूटफुल रहा है इतना जादा सचिस्फुल रहा कि उसे आज की डिट में अगर क्लीन अर्बन अर्बनाईशन को आगे बढ़ाने की कोशिश का है दोस्तों आपको में बता दूं 2020 में एक रिपोर्ट हो थी रिपोर्ट क्या हो थी क्लीन ने सर्वे किया गया था कि कौन सी सीटी कितनी जादा क्लीन है जिसमें मद्रप्रदेश जो है थर्ड रंकिंग पर आई थी ऑर फॉस्त रंकिंग पर हमारी पता है कोंछी ती क्या बढ़ाने की तो अंदर सवच भारत अभ्यान बभाद बहुत बड़ा इनिशिट लेने पthose अ पहुत प्लीन करहें अ दोस्तों यहां से सीखना वाला पॉइंट है कि किस तरह से जो छोटी-छोटी स्टेट्स हैं वो ही काम करें हम डेली वाले की काम क्यों नहीं कर पा रहे हैं तो इस यह सोचना नहीं बात है कि हमें भी अपने आपको टॉप 5 रैंकिंग अंदर लाना पड़ेगा ठीक है और अगर आप देश को जीत भी लो आप अपनी फ्रीडम ले भी लो लेकर असली फ्रीडम उस दिन माननी जाएगी जिस दन हम प्रॉपर स्वच्छ भारत अभ्यान को आगे बढ़ाएंगे मतलब हर व्यक्ति के पास सेनिटेशन फैसलिटी होगी उस दिन हमारे देश सब को ही देना है ठीक है चले इसके आद यहां पर एक आते है फेलिंग ऑन फूड फूड का क्या मतलब है दोस्तों आपको पता है कि अभी स्कूल से अंदर जो मिड़े मिली स्कीम चली उसमें कई सारी खामिया थी कि जो खाना है वह उतना अच्छे क्वालिटी का नहीं मिल गया अब यह क्या है पिया पोश्चन इसके तहित का गया कि पहले बत तो यह हम खाने की जो टेस्ट है जो खाने का तरीका है उसको बदलेंगे यहां पर और खाना हर इसकूल के बच्चे को गरम से गरम प्रोइट करवाएंगे मतलब बिल्कुल ताजा फूड यहां प्राइमिनिस्टर ने क्या किया पोश्चन इसके तहित क्या किया रहेगा कि उन्हें गरम खाना दिया जाएगा बच्चों को जो कि सरकारी स्कूल के अंदर पढ़ते हैं इसी स्कीम को रिप्लेस किया गया है मिड़े मिली स्कीम से उसको खतम करके यह नई स्कीम लाई गई अब इसी स्कीम को बोला गए कि 1226 तक इसी स्कीम को चलाए देगा अब यह पोशन इसकीम है क्या इसके अंतर एराउंड ग्यारा पॉइंट आठ करोड इस्टूरेंट को यहां पर कवर किया जाएगा जो कि फर्स्ट क्लास तक पढ़ने वाले बच्चों को यहां पर फ्री में होगा अब इसके तहित क्या होगा कि लोगों को न्यूट्रिशन डाइट मिलेगी तो वह अपनी जो कहते हैं ना कि अगर हैल्दी दिमाग होगा तो पढ़ाई में उतना ही अच्छा पर दिमाग लगया और यह एक तरह का डानेट बैनेट फिट ट्रांसफर है जो कि सेंट् प्रिंस्पल टेस्ट करेंगा और साथ में उसके दो टीचर यानी टोटल तीन लोग होंगे जो टेस्ट करके क्वालिटी कंट्रोल चेक्स बताएंगे खाने में कोई दिक्कत तो नहीं है क्योंकि अगर एक स्कूल के तीन टीचर खारें जिसमें एक प्रिंस्पल भी है तो इसका खाना अच्छा ही बनाओ क्यों अगर खुद टेस्ट करने की बात ना उती तो बच्चों को गलत खाना भी बटवा सकता लेकिन आप प्रिंस्पल खुद टेस्ट करेंगा तो वह मेंशा खाने बनाने वाले लोगों को बलो भाई ऐसा है खाना सही बना के लिए और नह नेगेटिव इंपक्ट डालेगा लेकिन जब से क्वालिटी कंट्रॉल चेक्स इंटर्डीउस के हैं तब से देखागी कि चीजे सुधरती हुए हमारे पास नजर आ रही है ठीक है तो यह जो बिसके लिए पूरा अर्टिकल है वो यही बोल दाए कि चाइल्ड की जो निट इसके बार हम आगे चलें यहां पर तो यह भी कोई खास नहीं है यहां पर बात चलिए क्या चाइना को जॉइन कर सकता है तो जो प्रधान मंतिर नहीं आउस्ट्रेलिया के इन्होंने काये कि जिस हसाब से हमारा क्वार्ड ग्रूप जय वो अच्छे लावल पे चला आप त नहीं कौर्ड ग्रूप की भी अपनी एक एहमियत है तो चाइना इनकी दोरह ऐसा बोला गया प्राइमिनिस्टर जो अस्ट्री लेक हैं कि हो सकता है आने वाले टाइम के अंदर फ्यूचर के अंदर चाइना भी इस ग्रूप को जॉइन कर लेकर बड़ा खाफा खाफा है अ इसे तो भी कहा जा रहा है ऐसे कोई पुक्ता कोई सबूत नहीं बोले गए बड़ जब जोइन करें तब हम इस पर पूरा डिसक्शन करेंगी चाइना ने इसको क्यों जोइन किया अब यहां पर बात करते हैं हैंडलिंग चाइना अब बाइलेटरल इशू अब यहां पर क् टेंशन मतलो अगर चाइना में और इंडिया में कोई विवाद चले तो यह हमारा इंटरनल बाइलेटरल मैटर है हम इसको आपस में रहका सुलजा लेंगे हमें किसी भी यूनाइटे नेशन की या किसी तीसरी कंट्री के हमें इसमें कोई ज़रुवत नहीं दखल अंदाज कि बाइलेटरल इशू आपस में मतबेद हैं हम सुल जा लेंगे इसको यह एक छोटा सा नियूसा मैंने सोच आपको इसके आरे बता दू कि किस तरह से हम जो है चीजों को यहां पर टैकल करते हुए चलते हैं इसके बाद हम थोड़ा सा और आगी चलते हैं यहां पर क्या है कि इन्हों ने इतना बड़ा रिफॉर्म किया आपको पता है एक रिपोर्ट के अनुसार यह बताया गया है कि जब से भारत आजाद हुआ है जब से इंडिया को इंडिपेंडेंस मिली है तब से लेकर 2021 तक में अगल जुडिशरी में रिफॉर्म्स आये है तो सन 2021 के अंदर है और 2020 के अंदर जब से सीवी रमना ने चीफ जस्टीस ऑफ इंडिया की पोस्ट समाली है तब से सुप्रीम कोट कोलोजियम में या जो जुडिशरी सिस्टम है उसके अंदर बहुत मेजर चेंजिस देखने के लिए मिले है और जो भी मेजर चेंजिस है इस सारे पॉजिट करने का काम की अलगवा और 68 68 जो लोग है उनको उन वेकेंसिस को फिल करके और खास तोर पे इनका वोमें के साथ कनेक्शन बहुत अच्छा है यह क्या कहते हैं कि हम वोमें एमपावर्मेंट को बढ़ावा देंगे और जो जजजिस जहां पर सिर्फ मेल मेंबर होगे करते अब वहाँ पर वोमें का जो पार्टिस्पेशन है उनको भी यहां पर बढ़ाने के यहां पर बात की गए तो और 60 नाम जो लोगों ने सजजिस के थे जिसे ही कहा जा रहे है कि अभी तक भारत के इतिहास में ऐसा कभी नहीं हुआ कि इतने सारी जजिस की एक साल के अंदर जो सीट से वह अपॉइंट की गए ऐसा कभी भी नहीं हो चलो अब ना मैं आपको कॉलेजिम सिस्टम के रहे है तो वैसे मैं अलरी बता चुका हूं बड़ आप जितनी बार पढ़ोगों इतना आपके दिमांगे बिल्कुल चीज़े बैठ जाएंगी कि सुप्रीम कोट का क कि dileten टेराई कि यहां पर ज़्चिस की एahaha के जाती है और मैं आपको दातो हम ज़ेशा के कैँसे करने जो पुराना वाला CG शीव करने के लिए लेकिन कहा ही जानने लगा कि ऐसे तो आप हो सकता है नेपोटिजम को बढ़ावा दे दो तो फिर यह का गया है 1993 के अंदर कोलिजन सिस्टम में थोड़ा सा चेंज करेंगे अब चीफ जचिस ऑफ इंडिया के साथ दो लोग और होंगे दो सीनियर जचिस ऑफ इंडिया के साथ जाते हैं अब कमेटी के अंदर पांच मेंबर होने चाहिए जिसमें एक तो जो पुराना चीफ जचिस ऑफ इंडिया है वो होना चाहिए और चार और मेंबर जचिस ऑफ इंडिया होने चाहिए जो कि स्प्रीम कोट में उनका अच्छा खासा एक्स्पिरेंस रहा हो यहनी ट इस सरी बात बताओ जो यह एनवी रमना है तो यह एनवी रमना सर जब एपोइंट की गए होगे तो इससे पहले क्या पांच जजिस ने इनकी रेकमेंडेशन देऊगी जीहां दोस्तों जो पुराने चीफ जचिस ऑफ इंडिया है उन्होंने प्रस चार और लोग यानी टो मतलब जो भी एफेक्टिव डेट होगी उस सारी से चीफ जचिस ऑफ इंडिया नए अपॉइंट कर दिये हैं तो यह कोलेजिम सिस्टा में दोस्तों इस आर्टिकल में तो सिर्फ इतना बताए गया था कि किस तरह से अगस्त महीने के अंदर कोलेजिम सिस्टा में इतने सार या चाचे यहां पर काम कर रहे हैं ठीक हम जो लोग हमारे स्टुडेंट है पुराने वीवर से अच्छे से जानते हों कि इनका जब भी नियूज आता है तो यही नियूज जादा तर रिपीट होती है ठीक है इसका धिया पर क्या हो रहा है कि नीट में यह बोला गया है कि जो ओइर सीटीजन उफ इंडिया उन को जनलघ केटीरी में डाला जाएगा डियूज के डालने का मतलब ही वता हिके कुस लोग ऐसे ऑता है जिनका क currently डिए हमारे बहारे संवीदान में कई सारी चीज़े बोले गीगे अब इन पर कोई इसी ऑ इसी स्टूडेंT अगर इखस कोटा सिस्टम नहीं दें क्योंकि भारत का रेजरेंट नहीं है वो बाहर से आया हुआ है मेरे बात को समझ पार चलो इसके लिए मैं आपको आर्टिकल दिखाता हूं तब आपको जाल अच्छे से समझ आएगा Overseas citizenship of India जिसको OCAE बोलते है O for overseas, C for citizenship, I for India OCAE G.S. paper no.2 Indian constitution जो हमारी Indian polity उससे related है ठीक है अब क्या है Ministry of Home Affairs है इन्होंने बोला कि एक person citizen कब माना जाएगा जब वो 26 January 1950 से पर या उसके बाद भारत का क्या होगा नागरिक होगा हम उसको क्या बनाएंगे citizen बना देंगे इंडिया का अच्छा हमारा section 7A जो OCAE का वो यह बोलता है कि अगर मानलो कोई बाहर का person जो OCAE है बट उसकी तो grand parents है वो इंडिया की रहने वाले तो हम उनको भी citizenship देंगे अगर उनका maximum कहां से चलाओ इंडिया से चलाओ लेकिन पाकिस्तान और बंगलादेश वाले को हम citizenship इंडिया की नहीं दे सकते हैं तो यहां पर बात क्या चली है जैसे क्या होता है जो OCAE लोग होता है या बाहर के लोग होता है वो इंडिया में आते हैं किसी exam के लिए या उनकी family यहां पर रहती है तो उनके लिए क्या होता है उनको कुछ छूट दी जाती है क्या छूट दी जाती है कि वह अपना migration जो है वो पांच सालों तक के लिए ले सकते हैं या पांच साल तक उनके कोई वीज़ा की ज़र होती है एक बार उनको मिल गया वीज़ा तो बस उस पर पांच साल तक इंडिया में श्टेक कर सकते हैं लेकिन इसकी limitation यह है कि जो OCAE लोग होते हैं उनको यानि OCAE मतला Overseas Citizen of India इनको हम voting right बिल्कुल भी नहीं देते हैं अगर यह government job भी करना चाहिए भारत में तो यह नहीं कर सकते हैं क्योंकि यह job कादिकार सिर्फ रेजिदेंट इंडियान स्कॉर किसी को भी नहीं है और even कुछ जगह पर यह travel भी नहीं कर सकते हैं इंडिया के अंदर वो restricted होती है अगर करना चाहते हैं तो government की prior approval यहां पर लेनी पड़ेगे तो अब यह मुद्दा क्या था मैंने आपको OCI के आरे बता दे मुद्दा यह था कि जो नीट के एक्जाम होते हैं इनमें quota system चलता है तो बहुत से लोगे तो भारत पढ़ते हैं लेकिन एक्जाम देने वो इंडिया में आते हैं नीट के एक्जाम देने तो University Grand Commission ने यह बोल अब यहां पर है Urban Mission to get a big outlet अब यह Urban Mission को लेकर बात चलिए कि किस तरह से आप दनते जिसे कूड़ा करकट होता है यह फलाए जाता है सवच भारत Mission के थूरू इसमें चीजे रिफॉर्म की जाती है फिर इसके अंदर क्या होता है Artel Mission for Urban Transformation तो यह सारी Mission क्या करते हैं इंडिया क अंदर जो कूड़ा गरकट है इसको फैलाने से रोखने का यहां पर काम करते हैं देखो कहा ही जा रहे हैं आप कितने भी Mission बना लो जब तक इनसान अपने दिल से काम नहीं करेगा जैसे मान के चलो आपने सोच भारत अप्यान बनाया लेकिन मैं बाहर पेटेस खाता हूँ बाहर ने के पेटेस खाये चाय पी यह काफी पी उसके जो डिस्पोसल ग्लासे सोते हैं वो मैं उठाके कहीं भी फेक देता हूँ मतलब डश्विन डालके रोड पे कहीं भी डाल देता हूँ अरे रोड मेरा घर तुड़ी इचलो डाल दो क्या लेकिन घर को साफ रखेंगे क्या अगर हर इंडियन की सोच हो दाएगे क्या इंडिया कभी साफ हो पाएगा यह अगर सरकार कितने भी अच्छे रूल बना ले जब तक हम अपनी सोच को नहीं बतलेंगे हम अपनी सोच में चेंज नहीं लेकर आएगे तब तक कहीं कुछ नहीं हो सकता तो इसलिए यह आ आगे अगर हम यहां पर देखें तो यहां पर business section यह जो हमारा economic section है business section इसमें बोला गया कि जो हमारा core sector है वो आने वाले time के अंदर 11.6% से increase हो है अगस महिने में तो September और October मन्त में यह rate और भी जादा बढ़ा हुआ मिलेगा यहां पर point उड़ता है सरी core sector क्या होते है ज़र आपको याद चाहिए core sector इंडिया में कौन कौन से है चलो मैं आपको इसकी photograph दिखाता हूँ कि हमारे इंडिया में कौन कौन से है वो coal sector के अंदर count की जाते है तो मैं आपको अता दू कोल सेक्टर के अंदर 8 industries आते हैं जिसमें coal India आती है crude oil आता है natural gas आती है refineries आती है electricity आता ह है अभी core industries आभी lockdown के टाइम पर इनमें थोड़ा सा production कम हो गया था जिसके चलते हैं जो growth rate है वो भी कम हो गया था लेकिन अब यह कहा जा रहे है कि इनकी growth rate है उसके अंदर एक बहुत जादा बहुत तेजी से यहां पर hike देखने के लिए मिला है अगर हम आगस महीन का data देख दोस्तों याद रहा है आप यह माँ सोचो कि core industries बढ़ रही है तो इससे हमें क्या फाइदा दोस्तों वहाँ employment बढ़ रही है लोग एस रोज़वार मिला है लोग एस पैसा है कर तो दिमांड जादा करें दिमांड जादा करें तो प्रोड़क्शन बढ़ेगा तो employment बढ़े हुआ जब आप उसका अंसर दो मैं उस दिन मानूग है कि आप economist बन गया है नियूस को आप हमेशे economics से लेट करना सीख जाओ जिस दिन ही सीख जाओगे सच बतारो economics बहुत एजी लगने लग जाएगे आपको ठीक है चलिए अब यहाँ पर एक पॉइंट आता है fiscal deficit दोस्तों यह चैटर भी मैं आपको पढ़ाएं नहीं बट क्लास 12 हैं पढ़ाएं था fiscal deficit का मदल होता है कि जो हमारी भारत सरकार के खर्चे होते हैं जब वो जादा हो जाते है और revenue यानि collection कम होती है तो उसके इसमें हमारा account negative में चलायता है जिसको मोलता है deficit और क्यूंकि एक साल में ए देखा गया कि हमने fiscal deficit 31.1% से टच कर लिया यह बहुत जाद है भाई सब यानि 100 रुपह की कमाई है और हमारे खर्चे 131 रुपह के हैं अब क्या है देखो अगर आप as a economist देखते हो तो आपको पता चलेगे यह तो अच्छी बात है बट as a economics student देखते हो तो आपको लगे यह गलत चीज़ है देखो हम दोनों एंगल से सोचेंगे बिंगर इस्टूटिनेंट हम कहते है भाई यह फिसकल डेफिशिट होना अच्छी बात है तो आपको अच्छी बात है क्यों जदा फिसकल डेफिशिट हो रहे इसका मतलब गौर्मेंट हम पर खर्चा जदा करी है यह इसे हम लोग क्या बने है प्रोड़क्टिव बने है एक टाइम ऐसा आएगा तीन चार साल बाद कि जितना गवर्मेंट अभी खर्चा हम पर करें हम इतना प्रोड़क्टिव हो दाएं कि गवर्मेंट को खुब सारा पैसा कमा कमा के हम देंगे तो इसलिए मैं कहारा हूँ कि एक लेवल तक ठीक है लेकिन उसके ब्यांड वो चीज़े क्या हो जाती है खराब होनी शुरू हो जाती है ठीक है और करेंट अगाउंट का जो सरफ्लस है वो हमारा बढ़ गया है 6.5 बिलियन डॉलर से क्वार्टर वन के अंदर करेंट अगाउंट के अंदर क्या होता है ब इंदिया और आस्ट्रीलिया को लिकर यहां पर बात किया रही है यहां पर फ्री ट्रेड अग्रिमेंट की बात किया रही है दोस्तों यादोगा मैंने इंटरनेशनल रिलिशन जहां पर टॉपिक था हमारे बुक के अंदर चैप्र नबर 14 उसके अंदर मैंने आपको अगर आप किसी कंट्री के साथ एफ्टी कर लेते हो तो ऐसे कि इसमें आप एक्स्पोर्ट इंपोर्ट पर उनसे कोई टेक्स चार्ज नहीं करोगी यानि फ्री फ्लोगा गोड्स एंड सर्विसेस का उसको बलता है फ्री ट्रेड अग्रिमेंट दोस्तों जितनी अच्छी जितना ज़ादा हम फ्री टेड इर्डमेंट उस कंट्री से करते हैं उतना मारा व्यापार बढ़ जाता है फ्री इक अंदर प्रस्ताव रखा जाएगा ठीक है चलो आप चीजों को रिलेट कर पारे हो सही तरीक से नहीं कर पा रहे हो ठीक है चली इसके अगर हम आगे यहां पर चले तो वर्ड सेक्षन की अंदर बात बता ही जा रही है मेरे पास आना मैं तूम्हें लोन दौगा तो आपको लगए सः देखो कितने अच्छे हमारे ऐमारे हमें लोन दे रहे हैं हमारी बबरे बुरे टाएम पर हमारे साथ खड़े हैं लेकिन दोस्तो यह चीज गलत है गलत कैसे मैं बटाता हो गलत ऐसकी अगर मैं आप लोन दे र मुझे देदो ठीक ऐसी चाइना कर रहा है चाइना अलोला कर दो मैं श्री लंका का एक्जंपल टॉप प्रियोर्टी में रखता हूं अभी रिसेंट्ली में क्या क्या होगा है रहर दोजार्सॉला से श्री लंका अपने पास लो青 या चाइना से तूम्हें कितना ची तुम मूफ हालो अपना हम लोन देंगे अब चैना लोन देंगा आप श्री लंका विस हालत में पहुत गए कि वो लोन की पेमेंटी Living कर पार मारे पास खर्चती तनी ज्जाद पाते हैं कि हम सारे रचाइए क सकते हम किसी ना वहाइ पर हम एक हम ता थाрод कर सकते हमें किसी ना किसी के लोन ळेने ही पड़ते हैं जिसमें चायना भी एक country है ठीक है चलिए तो आपको ये बात समझाएगे around 42 ऐसी countries हैं जो कि debt trap में फस चुके है around GDP का 10% से भी जादा पैसा और उन्होंने चाइना से ले रखा है खेर इंडिया की इतनी बुरी हालत नहीं है बट यहां पर यह काज़ा है कि China किस ऐसे hidden तरीक से लोग को लोन देती है मतलब country को लोन देती है और उन्हें अपने जाल के अंदर फसा लेती है ठीक है तो यह सारी बात होगी बस आज के जो हमारे इंडियोन इस पेपर इसमें इतना ही है लेकिन अभी रुकुर रुकुर जाना नहीं है अभी हम यह पढ़ेंगे आज इसमें टॉप पचास कमनी निफ्टी के अंदर कौन कौन से ठीक है जिसके अंदर हमारे पास आती है अधानी पोर्ट, एशन पिंट, एक्सिस बैंक, बज़ाज आतो, बज़ाज फाइनन सर्विसेज, बज़ाज फाइननस, भार्थी इटेल, बिपी सेल, बिटैनिया, इंडिया, सिपला, कोल इंडिया, डिविस लैब, डॉक्टर, एटी लैब, एंकर मोटर, ग्रासमीन हिरो मोटर कॉम, हिंदुस्तान कंपनी, हिंदुस्तान उनिलिवर, आइसे इसे बैंक, इंडस्लन बैंक, इंफोसिस बैंक, इंडियन ओयल कॉर्पेशन, आइटी सी, जेस डव्लू, जेस डव्लू, स्टील, कोटेक बैंक, L&T, M&M, मरतिय सुजू की, नैसल इंडिया सब्सक्राइब, NTPC, ONGC, Power Grid Corporation, Reliance Industries, SBA, SBA Life, SBA Bank, Shree Cement, Sun Pharma, Tata Consumer Product, Tata Motors, Tata Steel, Tata Consultancy Service, Tech Mahindra, Titan, Ultra Tech Cement, UPL और Wipro, अच्छा एक बात बदाओ, IMF लोन किस में देती है, SDR मतलब स्पेशल द्राइंग राइट, जिसमें 5 बास्केट ऑफ करेंसी जाते हैं, जिसमें US डॉलर, यू पर पर अनालेसिस का था, यह बाकी मिलते हैं, नेक्स आस में, तब तक के लिए, पीस आउट